नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। छोटे बच्चों को सर्दी खांसी होना बहुत ही नॉर्मल सी बात है। हर बच्चे को जो है सर्दी खांसी होती ही है, क्योंकि जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनकी इम्यूनिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा वीक होती है। तो बदलते हुए मौसम या तेज़ हवा अगर उन्हें लग जाए या फिर गर्मी से ठंडी में आ जाए या ठंडा गर्म कुछ खा लें तो बच्चे को जो है वो सर्दी लग जाती है। तो ऐसे में कुछ Home remedies है जिसे अगर हम ट्राई करेंगे तो हमारा बच्चा जो सर्दी या खांसी जिन्हें हो गई है वो एकदम से ठीक हो जाएंगे। तो चलिए अब इस बारे में डिटेल में बात करते हैं। पहला जो रेमेडी है जिसे अगर आप ट्राई करेंगी तो इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, वो है आप अपने बच्चे को भाप दीजिए। भाप लेने से बच्चे की सर्दी खांसी में जो है बलगम को कम करने में जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, क्योंकि बच्चे इस समय पर जो है छोटे होते हैं, चलना या फिर लुढ़कना सीख जाते हैं, तो इसलिए भाप देते टाइम आप खास सावधानी रखिएगा। भाप अकेले में बच्चे को छोड़ मत दीजिएगा, भाप के साथ में आप हमेशा वहाँ पर मौजूद रहिएगा ताकि बच्चा अपने आप को कोई नुकसान ना दे, नुकसान ना पहुंचा ले। तो इसके लिए सबसे बेस्ट होगा कि आप अपने बच्चे को सोते समय जिस कमरे में आप अपने बच्चे को सुलाती हैं ना, आप अपने बच्चे को अच्छे से बेड पर सुलाइए और नीचे जो स्टीमर है उसको ऑन करके रख दीजिए। इससे क्या होगा ना कि जब बच्चा सोएंगे तो शांति से सोएंगे और सांस लेते रहेंगे, तो गरम-गरम स्टीमर से जब गरम-गरम पानी का स्टीम जाएगा ना तो बच्चे का जो नाक है वो खुलेगा, जिससे उनका सर्दी जो है वो कम हो जाएगा या एक तरह से ठीक हो जाएगा। ध्यान रखिएगा कि जब भी आप बच्चे को कमरे में इस तरह से भाप देती है ना तो कमरे का पंखा जो है वो बंद रखिएगा, खिड़की बंद रख दीजिएगा, अच्छे से पर्दे लगा दीजिएगा, दरवाज़ा भी बंद कर दीजिएगा, जिससे कि कमरे का टेम्परेचर जो है फटाफट से गर्म हो जाए और बच्चे का इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगा। दूसरी चीज़, आप अपने बच्चे को, अगर आपके पास स्टीमर नहीं है ना, तो जब आप अपने बच्चे को बाथरूम में नहलाने के लिए लेके जा रही हैं उस टाइम पर अगर आप जो है गीजर का इस्तेमाल करती हैं तो आप बाथरूम का जो विंडो है उसको बंद कर लीजिए और बाथरूम का जो दरवाज़ा है उसको भी अच्छे से बंद कर दीजिए और जो आपने गीजर ऑन किया है ना, नल ऑन कर दीजिए। तो गरम-गरम पानी जब आपके बाल्टी में भरता रहेगा ना तो उससे भी एक गरम-गरम वाला भाप बनेगा, आपके बाथरूम में जो है बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाएगी, तो उससे भी बच्चे को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा जो है वो गरम-गरम भाप लेने में, मतलब स्टीम लेने में। तो आप इस तरह से अपने बच्चे को भाप दे सकती हैं। सेकेंड पॉइंट है लहसुन। अगर आपका बच्चा छः महीने से कम है तो आप अपने बच्चे को लहसुन बिल्कुल भी मत खिलाइएगा। अगर आपका बच्चा जो है वो बड़े हो चुके हैं, साल भर के बच्चे हैं और बच्चा जो है कुछ भी अच्छे से चबा सकता है इस कंडीशन में है, तो आप अपने बच्चे को ज़्यादा नहीं, एकदम ज़रा सा लहसुन जो है ना उसका हल्का सा पेस्ट बना करके उनको खिलाइए। तो इससे भी जो है ना बच्चे का जो सर्दी है वो ख़त्म होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। एकदम ज़रा सा लहसुन लेना है, एक पूरा कली भी नहीं लेना है, उसका भी एक छोटू सा पार्ट लेना है, उसको अच्छे से उंगली से ही दबा करके अच्छे से उसको ऐसे ऐसे दबाएंगे ना तो हल्का सा पेस्ट जैसा हो जाएगा। फिर वो अपने बच्चे को खिलाइए। बच्चा चबाना चाहिए, उसको निगलना आना चाहिए, अटकना नहीं चाहिए, इतना ध्यान रखिएगा।
और दूसरी चीज़ जो लहसुन होती है ना, उसकी तासीर जो है वो गर्म होती है, तो अगर आप इस तरह से बच्चे को करेंगे ना तो काफ़ी ज़्यादा आराम मिलेगा। अगर बच्चा जो है काफ़ी छोटा है, वो नहीं निगलना जानता है, नहीं चबाना जानता है, उनके दांत जो है अच्छे से नहीं आए हैं, तो आप बच्चे को बिल्कुल भी लहसुन इस तरह से मत खिलाइएगा। आप जो है लहसुन का जो कली है ना, जो उस ऊपर कवर होता है उसको अच्छे से खोल लीजिएगा। कॉटन के कपड़े के अंदर जो है तीन चार कली अच्छे से डाल करके उसको अच्छे से बेलन या ग्लास के हेल्प से जो है ना अच्छे से उसको क्रश कर दीजिएगा और फिर कपड़े के अंदर छोटी सी पोटली बनाइएगा और बच्चे को थोड़ा दूर रख करके स्मेल करवाइएगा ऐसे करके। तो इससे भी बच्चे का जो नाक है ना वो खुल जाएगा, जो उनका बलगम है ना वो धीरे धीरे निकलना जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इस तरह से बच्चे को लहसुन का सेक दीजिए, या फिर अगर बच्चा निगलना जानता है, चबाना जानता है, तो भी लहसुन का एकदम छोटा सा पार्ट जो है अच्छे से मैश करके उनको खिलाइए, तो इससे भी बच्चे को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। नेक्स्ट है तुलसी का पत्ता। अगर आपका बच्चा एक साल से बड़े हैं, मतलब एक साल हो चुका है उनका, तो आप अपने बच्चे को जो है तुलसी के पत्ते को जो है अच्छे तरीके से मैश कर लीजिए और उसको जो है हाफ चम्मच शहद, मतलब एक बड़ा चम्मच होता है ना, उससे भी जो छोटा चम्मच होता है चम्मच, उसका भी हाफ जो है आपको शहद लेना है और उस शहद के अंदर जो है एक तुलसी का पत्ता अच्छे से उसको मैश कर लीजिए, उंगली के हेल्प से भी हो जाएगा, हाथ साफ रखिएगा बस, और उसके अंदर अच्छे से मैश कर दीजिए और वो बच्चे को खिलाइए। अगर आपका बच्चा वन ईयर प्लस है तो इससे भी बच्चे का जो सर्दी खांसी है इसमें कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। नेक्स्ट टिप है हल्दी। हल्दी के अंदर अंदर जो है एंटी बैक्टीरियल गुण होता है जो कि बहुत ही बेस्ट होता है बच्चे की सर्दी खांसी को दूर करने के लिए। अगेन मैं बोलूँगी कि अगर आपका बच्चा वन ईयर प्लस है तो ही ये रेमेडी ट्राई कीजिएगा, अदरवाइज़ मत कीजिएगा। आप अपने बच्चे को जो है, अगर आप अपने बच्चे को गाय का दूध देना स्टार्ट कर चुकी हैं और उनको गाय के दूध से कोई भी इन्फेक्शन नहीं है तो एकदम थोड़ा सा दूध लीजिएगा और उसके अंदर जो है बहुत ही थोड़ा सा हल्दी मिक्स कीजिएगा और उसको अच्छे से गर्म कर लीजिएगा। फिर गर्म होने के बाद अच्छे से ठंडा कर लीजिएगा, मतलब एकदम ठंडा, रूम टेम्परेचर वाला ठंडा हो जाए, फिर वो अपने बच्चे को पिलाइएगा। तो इससे भी बच्चे का जो बलगम है उसको कम करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। नेक्स्ट टिप है वो है सरसों का तेल। अगर आपका बच्चा छोटा भी है ना, newborn है ना, तो भी आप ये कर सकती हैं, या अगर आपका बच्चा भी थोड़े बड़े भी हो चुके हैं ना तो भी आप ये कर सकते हो। इनफैक्ट हर उम्र के इंसान इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो है हंड्रेड परसेंट रिजल्ट जो है वो मिलता ही है। सरसों का जो तेल होता है, इसकी जो तासीर होती है ना, ये काफ़ी ज़्यादा गर्म होती है। अगर आप सरसों के तेल से बच्चे को मसाज करते हो, उनके चेस्ट के ऊपर मसाज करते हो, उनके पीठ के ऊपर मसाज करते हो, उनके जो हथेलियाँ होती है ना ये वाला, इसके ऊपर अगर आप अच्छे से मसाज करते हो, जो तलवे होते हैं उसके ऊपर आप अच्छे से सरसों के तेल का मसाज करते हो ना, तो इससे बॉडी को जो है ना अच्छा खासा हीट मिल जाता है, जिससे कि सर्दी खांसी जो है, जो बलगम है उसको कम करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो आप जो है सरसों का तेल का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा मसाज करने में, इससे बच्चों का जो सर्दी खांसी है इसको कम करने में, एकदम से ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा।
I hope आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिले। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए। और अगर अभी तक आप being mummy फैमिली का पार्ट नहीं बनी और इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है आगे भी देखना चाहती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकॉन भी ऑन कर दीजिएगा।